साल 2009 में अवतार के रिलीज के 13 साल बाद इसका दूसरा भाग Avatar the way of water 16 दिसंबर को भारत में रिलीज हुई थी। 1900 करोड़ में बने इस मूवी के सीक्वल ने भारत सहित दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाई हुई है। ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक इसने टॉप गन मेवरिक को भी पीछे छोड़ दिया और साल 2022 में रिलीज होने वाली सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। जेम्स कैमरून की अवतार दुनिया भर में 2.9 बिलियन डॉलर के साथ सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। अवतार वे ऑफ वाटर भी लगातार उसी दिशा में आगे बढ़ रही है। अवतार 2 ने एक और उपलब्धि हासिल की है। ये फिल्म भारत में अब तक की दूसरी सबसे बड़ी हॉलीवुड ओपनर के रूप में भी उभरी है। Avatar the way of water ने 16 दिसंबर को भारत में बॉक्स ऑफिस पर जोरदार शुरुआत की थी। इसने पहले दिन 40.50 करोड़ रुपए कमाए थे। यह अवतार 2 को भारतीय बाजार में बॉक्स ऑफिस पर दूसरा सबसे बड़ा ओपनर बनाता है। इससे पहले साल 2019 की फिल्म एवेंजर्स एंड गेम थी, जिसने अपने शुरुआती दिन में तिरपन दशमलव एक शून्य करोड़ रुपए कमाए थे। भारत में अवतार 2 ने 6 जनवरी को लगभग 4.25 करोड़ रुपए की कमाई की है। यह फिल्म 22 दिनों के बाद भी ताबड़तोड़ कमाई कर रही है। ट्रेड रिपोर्ट्स के मुताबिक अवतार 2 का कुल कलेक्शन अब भारत में तीन सौ अट्ठावन दशमलव दो शून्य करोड़ रुपये हो गया है। अगर यह स्पीड जारी रहती है तो फिल्म भारत में आमिर खान की दंगल के लाइफटाइम कलेक्शन को पार कर पाएगी, जो कि तीन सौ सतासी दशमलव तीन आठ करोड़ रुपये था। यह भारत में एवेंजर्स एंडगेम के कुल कलेक्शन को भी पीछे छोड़ सकती है। एवेंजर्स ने भारत में लगभग तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए कमाए थे। अवतार 2 में भारत में अब तक की सबसे ज्यादा स्कोर करने वाली हॉलीवुड फिल्म बनने की क्षमता रखती है। इस बीच जेम्स कैमरन की फिल्म ने भी ग्लोबल लेवल पर 1.5 बिलियन डॉलर्स की कमाई कर ली है। डेडलाइन के मुताबिक इसका रनिंग टोटल 1516.5 मिलियन डॉलर्स से अधिक है। इसका सीधा मतलब यह है कि फिल्म ने साल 2022 में दुनिया भर में नंबर एक रिलीज के रूप में टॉप गन मेवरिक को पीछे छोड़ दिया है। यह कमाई के मामले में अब ग्लोबल लेवल पर 10 सबसे ज्यादा कमाने वाली फिल्मों की लिस्ट में शुमार हो गई है। यूरोप में अवतार 2 कोविड 19 महामारी के दौर में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है, जिसने स्पाइडरमैन नो वे होम को क्रॉस कर लिया है। अवतार का sequel the way of water 16 दिसंबर को रिलीज हुआ। फिल्म सुली परिवार की लाइफ पर बेस्ड है, जिसमें जैक, नेतिरी और उनके बच्चे शामिल हैं। स्टीवन लैंग की क्वारिच और उसकी जनजाति इस फैमिली पर अटैक करती है, वहीं सुली फैमिली इसका मुंहतोड़ जवाब देती है। जेम्स कैमरन के डायरेक्शन में Sam Worthington, Zoe Saldana, Sigourney Weaver, Stephen Lang और केट विंसलेट ने एक्टिंग की है। Avatar the way of water अंग्रेजी, hindi, tamil, telugu, kannada और malayalam के सिनेमाघरों में सफलतापूर्वक चल रही है।